Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बाईस Assam premier club T twenty championship की, जो कि मैच होने वाले हैं ऐसे club Tiranga versus BDM TCCC के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ से मलेशिया टी ट्वेंटी कवर की जाएंगी, इसके साथ साथ रिचेलू टी ट्वेंटी भी चल रही है, ओमान टी ट्वेंटी चल रही है, यहाँ से शारजा टी ट्वेंटी चल रही है। वो सारी मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। और यहाँ से सबसे बड़ी बात क्या, यहाँ से आईपीएल शुरू होने वाला है और उसके सारे वीडियोस और यहाँ से अपडेट, टीम अपडेट और पूरी अपडेट आपको आईपीएल की भी मिलती रहेगी। तो इसके लिए यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच करके दे दिया, इनके अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच सुबह में नौ बजे अल सॉरी अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। और एक बात बता दूं कि ये जो मैच रहेगी ये पहली सेमीफाइनल रहेगी, तो यानी कि कल जो भी टीम जीतेगी वो सीधा फाइनल में जाएगी और यहाँ से आखिरी मैच कल रहेगा, परसों रहेगा। तो इसके लिए दोनों ही टीम यहाँ से जीतने के लिए मैदान में उतरेगी। लेकिन बात बता दूं कि ये जो टीम है काफ़ी तगड़ी टीम है, अभी तक पूरी टूर्नामेंट में अनबीटन रही है। ग्रुप ए, ग्रुप ए में सारी मैचेस यानी कि पांचों ही मैचेस यहाँ से जीत के आ रही है। तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ से क्लब टी ट्वेंटी, क्लब तिरंगा थोड़ी सी भारी पड़ने वाली यहाँ से बीडीएम के ऊपर, क्योंकि बीडीएम की रिकॉर्ड्स देखने के लिए जाए और यहाँ से क्लब तिरंगा के रिकॉर्ड्स देखने के लिए जाए तो थोड़ी सी भारी यहाँ से क्लब तिरंगा लगने वाली है। पल्लव कुमार दास जो कि यहाँ से असम के स्टेट लेवल मैचेस खेलते हैं और यहाँ से इनकी बात बता दूं आपको कि ये जो बंदा है आईपीएल में इनका नाम था ऑक्शन में, हालांकि इनको किसी ने खरीदा नहीं, वो दो नंबर वाली बात है, लेकिन ऑक्शन तक जरूर आ गया था पल्लव कुमार दास। तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए। हर एक मैच के अंदर बैटिंग से इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है, अगर कोई भी प्लेयर यहाँ से बैटिंग करे ना करे, लेकिन ये बंदा आपको बैटिंग से जरूर स्कोर करके दे सकता है। एक सौ छह पहली मैच के अंदर, इसके बाद fifty two, twenty nine, thirty eight, thirty nine. तो ये प्लेयर एज ए प्लेयर तो इंपॉर्टेंट है, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक बहुत ही बढ़िया पिक रहने वाली है ऐसे पल्लव कुमार दास। कभी कभी ओवर्स भी कर लेते हैं, हालांकि दो मैचों के अंदर ओवर्स की विकेट नहीं मिली, लेकिन दोनों ही मैच के अंदर ये कभी भी आपको ओवर्स करते हुए भी नजर आ सकते हैं, तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी विशाल शाह ओके ओके पिक रहेंगे। इनके बाद बता दो कि ये जो थे लास्ट मैच यानी कि पहली मैच जो खेले थे वो दसवें नंबर पर खेले थे और यहाँ से दूसरी मैच खेले तो यहाँ से ओपनिंग किए थे, तो लगता नहीं अगली मैच के अंदर ओपनिंग करेंगे, तो यहाँ से वेरी वेरी रिस्की रहने वाले, तो ग्रैंड लीग वगैरह में उनको ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की रहने वाले। सेम चीज़ यहाँ से संदीप पॉल आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे और विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास ऑलरेडी अतुल क्या नाम है उनका जो भी है <laughs> वो है हमारे लिए ऑप्शंस में, तो इनको हम लेके जाएंगे। बाकी संदीप पॉल थोड़े से रिस्की रहेंगे तो आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तो बेहतर रहेगा। बाकी मनस्वी मनस ज्योति गोगोई ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर भी थोड़ी बहुत कंफ्यूजन होने वाली है, तो इनके बारे में हम लोग लास्ट में बात करते हैं। वैसे प्लेयर्स तो काफ़ी अच्छा है, बैटिंग से कंसिस्टेंसी से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, लेकिन फिर भी थोड़े से यहाँ से डिफ़िकल्ट प्लेयर है। कैसे में हम लोग लास्ट में बात करते हैं, जब फैंटेसी टीम बनाते हैं तब इनके बारे में ज़रूर बात करेंगे। रंजन विकास दास को जरूर ट्राई करिएगा, वॉश करवा लेता है पूरी, हालांकि एक मैच के अंदर वॉश भी नहीं की थी और कभी-कभी पूरी वॉश भी नहीं करता, तो बैटिंग से आपको स्कोर करते हुए नजर आ सकता है। तो as a player Ranjan Vikas Das और यहाँ से गोगोई, दोनों के बीच में थोड़ी सी बहुत कन्फ्यूजन है। एक और प्लेयर है जिसके बारे में जिसके बीच में कन्फ्यूजन होने वाली है। अभी तो ये दो प्लेयर तो है और इन्हीं दो प्लेयर के साथ एक और प्लेयर यहाँ से बता दूँ मैं आपको, के दास, यहीं से बात कर लेते हैं। ये बंदा भी पूरी ओवर्स करवा लेता है, विकेट भी चटका लेता है, लेकिन एक मैच के अंदर उनको भी विकेट नहीं मिले। तो यहाँ से के दास हो गए, यहाँ से रंजन विकास दास और यहाँ से मनस्वी गोगी, तो तीनों में से आपको किसी एक को, एक प्लेयर को लेके जाना पड़ेगा। तो ये हम लास्ट में कंफ्यूजन दूर करते हैं। बाकी गौरव तालुकदार है, इतने कुछ खास नहीं रहेंगे, तो ये आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करने हैं। ये दास वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, टीम की कैप्टनशिप करवा रहे हैं और हो सकता है हमारी टीम की भी कैप्टनशिप करवा सकते हैं। ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया है अभी तक, तो तीन विकेट निकाले हुए यहाँ से दो बार, और एक बार दो विकेट निकाला था, एक बार तीन विकेट निकाला, एक बार एक विकेट निकाला। तो दो मैच के अंदर विकेट लेस रहे, लेकिन जब भी विकेट निकालते हैं तो बल्क में विकेट निकाल सकते हैं। पचास मैचेस के अंदर सत्तर विकेट है भाई भाई की, तो ये बंदा हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। इवन कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप की रिस्क के तौर पर दे सकते हो। अभी देखो इनका जो बॉलिंग सेक्शन है ना बहुत ही तगड़ा है यहाँ से। अगर ये अगर पहली बैटिंग करते हैं ना तो यहाँ से इनका बॉलिंग सेक्शन पे हमें खास ध्यान रखना है। ये जो चार मार्क कर रहा हूँ ना मैं, चार, ये चारों ही बॉलर को कभी भी मिस मत करना। हालांकि के दास के ऊपर थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हो, लेकिन यहाँ से प्रीति श्रे, पराग बर्मन और यहाँ से ए दास, ये तीनों को आप ड्रॉप करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। ये बंदे कभी भी आपको तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। इनमें कैसा है ना, कंसिस्टेंसी कैसी है कि पहली मैच के अंदर ए दास ने विकेट नहीं निकाली, तो यहाँ से पराग बर्मन ने चार विकेट निकाल दी। दूसरी मैच की बात करूँ तो यहाँ से प्रीतिश बर्मन ने भी पहली मैच के अंदर चार विकेट निकाली थी। तो यहाँ से देखो दोनों ने चार चार विकेट निकाली, यहाँ से पराग बर्मन, यहाँ से प्रीति श्रे, दोनों ने चार चार विकेट निकाली। अभी दूसरी मैच की बात करूँ तो दोनों का परफॉर्मेंस यहाँ से वीक रहा, यहाँ से प्रीति श्रे और यहाँ से प्रिया बर्मन का दोनों का वीक रहा, तो यहाँ से ए दास ने दो विकेट निकाल ली। अभी तीसरी मैच की बात करूँ तो यहाँ से तो प्रीति श्रे से प्रीति श्रे को एक ही विकेट मिली, तो यहाँ से बर्मन ने दो विकेट निकाल दी और यहाँ से दास ने तीन विकेट निकाल ली। तो ये ऐसा कंफ्यूजन देख रहे। अभी चौथी मैच की भी बात कर ले तो यहाँ से ए दास को सिर्फ एक विकेट मिली, यहाँ से पराग बर्मन को एक विकेट मिली, तो यहाँ से प्रीति श्री ने चार विकेट निकाले। तो ऐसा कुछ हो सकता है ये तीनों ही जो बॉलर्स है ना वो आपस में अपना अपना सॉल्यूशन कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को, अगर इस प्लेयर को, इस बंदे को विकेट नहीं मिली तो मैं चार विकेट लेके जाऊंगा। तो इनको आप, ये तीनों को ही आप यहाँ से मिस नहीं करते। ये जो मैंने लगाया वो थोड़ा सा लॉजिक लगाया, तो ऐसा कुछ हो सकता है। बाकी आप अपने हिसाब से भी चेंजेस कर सकते हो, लेकिन मैं तीनों ही बॉलर्स को लेके जाऊँगा। के दास के बारे में मैंने बता, बता दिया कि इनको लेना है तो आपको किसको ड्रॉप करना पड़ेगा। बाकी संजीव पाठक इतने कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं रहे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर जब खेले थे तब तीन ओवर्स की गेंदबाजी जरूर की थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगली मैच वो खेलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ से मैं आगे बात करता हूँ आपको। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स की बात करते हैं, ऐसे ए दास और के दास दोनों स्टार्टिंग में दिखेंगे, और यहाँ से डेथ ओवर्स की बात करते तो पी रे और यहाँ से आर बी दास और यहाँ से ए दास, ये दोनों आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए देंगे। तो यहाँ जो है, यहाँ से दासों का राज चलता है, तो यहाँ से दास सब पर भारी पड़ने वाले हैं। बाकी बेंच की बात करें तो जितने यहाँ से प्लेयर्स खेल रहे हैं ना उतना ही बेंच है। यहाँ से ग्यारह प्लेयर का इनका बेंच है, तो देखिए कोई भी आके खेल सकता है। तो इसके लिए मैंने बोला यहाँ से कि संदीप पाठक शायद ही खेल सकते हैं, क्योंकि अगर वो नहीं खेले तो कौन कौन खेल सकता है। ये रहे ऑप्शंस आपके लिए। नीलोपतान दास जो कि 44 मैच के अंदर 36 विकेट थे, उनको खिला सकते हैं। यहाँ से डेनिस दास को खिला सकते हैं, आ, इनको ट्राई कर सकते हैं। टीम किन किन को ट्राई कर सकती है, ऐसे हिडीपा डेका को ट्राई कर सकती है। तो ये जो प्लेयर है इनको ये टीम इनकी जगह पर ट्राई कर सकती है, यहाँ से संदीप पाठ संजीत पाठक की जगह पर। बाकी ग्यारह प्लेयर का यहाँ से स्कोर है और यहाँ से ग्यारह प्लेयर का यहाँ से बेंच है, तो जिनमें से जो भी खेलेगा इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो अभी सीएलटी की भिड़ंत होने वाली है यहाँ से बीडीएम के साथ, तो इनका परफॉर्मेंस तो थोड़ा सा वीक रहा है। पाँच मैच के अंदर तीन बार वो जीत के आ रही है, दो मैच वो हार के आ रही है। गौरव साकिया जो कि ओपनिंग करवा रहा है, पहले मैच के अंदर भी ओपनिंग किया था, इसके बाद खेले नहीं थे और यहाँ से एक बार फिर से ओपनिंग की है, लेकिन ओके ओके पिक रहेगा। अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले, रिस्क लेना चाहो तभी ट्राई कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग के लिए मैं इनको प्रीफर नहीं करता। यहाँ से मुझे ये प्लेयर्स काफ़ी अच्छा लगा है। दीप्तेश शाह कंसिस्टेंसी से बैटिंग से परफॉर्मेंस दे रहा है, fifty seven, thirty six, fifty six, यहाँ से ट्वेंटी सेवन और ओवर्स भी कर रहा है। ये देखो ये बंदा जो है ना डिफरेंशियल चॉइस पर आपके लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर आप इनको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये बंदा कभी भी देखो रेगुलरली यहाँ से बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और ओवर्स भी कर रहा है, तो कभी कभी विकेट भी चटका सकता है। जैसे कि यहाँ पर तीन विकेट उसने निकाले थे, यहाँ से एक विकेट निकाला था, तो वैसे कभी भी विकेट भी निकाल सकता है। तो डिफरेंशियल चॉइस पर इनको जरूर ट्राई करिएगा, इनको अपनी नज़र में जरूर रखिएगा। अनुराग तलुकदार तो विकेट कीपिंग से सीधे जो चॉइस रहेंगे, यही था वही अतुल करके मैं बोल रहा था ना, वो विकेट कीपर यही है अनुराग तलुकदार। तो एज ए प्लेयर हमारे लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से सीधी पिक होने वाली है। सिद्धार्थ शर्मा को डिफरेंशियल चॉइस पर ट्राई करेंगे, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर सिर्फ एक एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की, लेकिन इससे पहले पूरी ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए आ रहे हैं। तो देख लेते हैं, अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो हम लोग सिद्धार्थ शर्मा के साथ जरूर जाएंगे। Razaquddin Ahmed very important pick रहेंगे, टीम की कैप्टनशिप करवा रहे हैं, हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स कर रहे हैं, प्लस बैटिंग से भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे हैं। यहाँ से as a player important pick बनते हैं। और इस टीम की बात करें तो इस टीम से तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं, इनको लेके जाएंगे। रोशन बसफोर एक मैच के अंदर जरूर अच्छा परफॉर्मेंस दिया, लेकिन बाकी की मैचों के का परफॉर्मेंस देखने के लिए जाए तो इतने कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। तो डिफरेंशियल चॉइस पर ट्राई करना तो कर सकते हो, अगर ऐसा कोई परफॉर्मेंस दे देता है तो आपको सीधी विन करवा सकता है। सुमंता झा ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए ये प्लेयर नहीं है।
रवि छेत्री को एज ए प्लेयर जरूर ट्राई करेंगे, क्योंकि देख ले, देख सकते हो आप इनको अभी लास्ट मैच में किसी की नज़र लग गई थी, शायद मेरी ही लग गई हो। <laughs> इससे पहले तीन मैच के अंदर ग्यारह विकेट निकालते हुए आ रहे थे, दो बार चार विकेट निकाला, एक बार तीन विकेट निकाला, लास्ट मैच के अंदर विकेट ही नहीं मिला। तो यहाँ से एक बार फिर से आगे भी विकेट ले सकता है। फिफ्टी एट मैचेस के अंदर एट्टी टू विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, तो ये जरूर आपको अगले मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस देता हुआ आ सकता है। तो एज ए प्लेयर तो लेके जा सकते हो, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस है। ज़्यादातर जनता इनको बना के आ सकती है, तो आप भी इनके ऊपर जरूर रिस्क ले सकते हो अपना। हीरक ज्योति डेका अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा, क्योंकि कंसिस्टेंसी नहीं है इनके परफॉर्मेंस में, कभी पूरी ओवर्स करते, कभी एक आधी ओवर्स करते, कभी ओवर्स ही नहीं करते, तो ऐसा ही कुछ हो सकता है। तो ये अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेंगे। बाकी वसीम अहमद को लेने का कोई मतलब नहीं बनता है। और किरण ज्योति शाही क्या इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। एक ही मैच के अंदर अभी तक विकेट नहीं मिले, बाकी हर एक मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ आ रहा है बंदा, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो यहाँ से आर अहमद और आर छेत्री स्टार्टिंग में दिखेंगे, डेथ में भी ये दोनों ही दिखेंगे। मैंने क्यों मेंशन किया है, क्योंकि लास्ट मैच में जो खेल हुआ था वो सिर्फ तेरह या चौदह गेंदों का ही हुआ, चौदह ओवर्स का ही हुआ था, क्योंकि सामने वाली टीम इतनी ओवर्स में रन चेज कर लिया था। तो यहाँ से इतनी इंपॉर्टेंट ये दोनों ही यहाँ से इंपॉर्टेंट रहने वाले, क्योंकि लास्ट मैच का मैंने डेथ ओवर्स मेंशन नहीं किए, इससे पहले वो पहली मैच वाली मैच पहली मैच के किए यहाँ से, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर डेथ ओवर्स की आई नहीं थी, तो यहाँ से आर अहमद और आर छेत्री डेथ में आ सकते हैं। बाकी बेंच की बात करें तो ऐसे सुकुमार महंता तीन मैच खेले, तीनों ही मैच के अंदर ओपनिंग की, लेकिन इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया, तो इतना कुछ हमें इंपॉर्टेंट भी नहीं रहेगा। बाकी मुसद्दिक हुसैन अगर खेलते तो इनको जरूर ट्राई कर सकते हो, और यहाँ से बोरो अगर खेलते तो इनको जरूर अपनी टीम में लेके जा सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ से ए तलुकदार ही रहेंगे, बाकी पॉल थोड़े से रिस्की रहेंगे, तो रिस्क लेना चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी मैं तलुकदार के साथ जाऊंगा। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो ऐसे पी दास और डी शाह ये दोनों ही वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए दोनों सही चॉइस है, इनको ट्राई कर सकते हो। और यहाँ से मैंने ट्राई किया है के साइकिया को, यहाँ से आप गोगोई के साथ जा सकते हो, लेकिन के साइकिया में क्या को मैंने क्यों लिया है, क्योंकि ये बंदा कंसिस्टेंसी से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, विकेट चटका रहा है, इसके लिए मैंने इनको लिया हुआ है। बाकी गोगोई जो है आपको ऊपर बैटिंग टॉप ऑर्डर में बैटिंग करके अच्छा रन बना के दे सकते हैं। यहाँ से पच्चीस तीस रन हर एक मैच के अंदर कंसिस्टेंसी से बना रहे हैं, तो दोनों में से किसको लेके जाना है आप अपनी तरह से चेंजेस करना चाहो तो कर सकते हो। के साइकिया की जगह पर गोगोई को ले सकते हो। तो पहली चॉइस यहाँ से गोगोई गोगोई को लेने के लिए के साइकिया बनते हैं, दूसरी चॉइस कौन से बनते हैं, दूसरी चॉइस बनते हैं यहाँ से के दास। के दास की जगह पर आप गोगोई को ले सकते हो, आ, क्योंकि के दास भी रेगुलर बेसिस पर तीन चार ओवर्स करवा रहे हैं, कभी भी एक दो विकेट चटका सकते हैं, इसके लिए मैंने इनको लिया हुआ है। बाकी आर दास, आर छेत्री और यहाँ से विकास दास की जगह पर भी आप गोगोई को जरूर ले सकते हो, तो मैं खुद भी कर सकता हूँ ऐसे, विकास दास की जगह पर गोगोई को ले सकता हूँ, लेकिन विकास दास ओवर्स करवा रहे हैं तो इनको जरा सा अपनी ध्यान में रखिएगा। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो पी रे, यहाँ से ए दास, पी बर्मन तीनों हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इन तीनों ही प्लेयर्स को हम लोग कदापि ड्रॉप नहीं कर सकते। बाकी ऑप्शंस की बात करते हैं, ऐसे बस बस एक बार फोर्टी वन रन मार गए थे, बाकी उनको कभी भी ओवर्स करते हुए मैंने देखा नहीं है, तो अपने हिसाब से उनको चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बॉलिंग सेक्शन से किसी को ट्राई लेना हो तो यहाँ से एस समर्थ को, एस शर्मा को ले सकते हो। तो कुछ इस तरह से टीम रहेगी। कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से पी दास और वाइस कैप्टन मैंने यहाँ से डी शाह को दिया हुआ है। ऑप्शंस क्या है देख सकते हो आप। आर छेत्री को उनचालीस परसेंटेज लोगों ने अभी तक कैप्टन बनाया और आप भी बना सकते हो, कोई गलत चॉइस नहीं है, कभी भी आपको तीन चार विकेट चटकाता हुआ नजर आ सकता है। तो कुछ इस तरह से टीम रहेगी कि कैप्टन हमारे रहेंगे पी दास और वाइस कैप्टनशिप डी शाह रहने वाले, लेकिन याद रहिए ये डेमो टीम है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम में। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच करके दे दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। कि यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं अब लोग हम एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो।